Hello aspirants and future financial leaders, मेरा नाम है विधि और आज मैं आपके लिए फिर से लेकर आई हूँ फ्राइडे finance job updates. तो आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है अगर आप फाइनेंस के सेक्टर में अपने के लिए एक अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे हो तो। अगर आप फ्रेशर हो या फिर एक्सपीरियंस, आज की जितनी भी जॉब्स है वो सब आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट और बेनिफिशियल होने वाली है। तो चलिए शुरुआत करने से पहले मैं आपको बता दूं कि बहुत सारे लोग पूछते हैं हमसे कमेंट सेक्शन में, हम इन सारी जॉब्स में अप्लाई कैसे करें, कहाँ जाके करें। टेंशन नॉट, टेंशन नॉट, आज की इस वीडियो में मैं ये भी बताऊंगी कि आप इन सारी जॉब्स में कैसे अप्लाई कर सकते हो। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारी आज की पहली जॉब से, जो कि ओपन है इंडिया की टॉप फोर कंपनीज में से, जो कि है KPMG India. सो इधर जो आपको जॉब डेजिग्नेशन मिली है वो है फाइनेंस अकाउंट रिसीवेबल्स। तो जो आपको यहाँ जॉब डेजिग्नेशन मिली है वो है फाइनेंस अकाउंट रिसीवेबल्स एनालिस्ट, ठीक है। तो ये जो जॉब ओपनिंग है आपकी, आपका जो वर्किंग प्लेस है वो बैंगलोर कर्नाटका में है। नाउ टॉकिंग अबाउट कि जैसे आप जानते हो KPMG बिग फोर में आती है and it's one of the renowned companies of India. So अगर इधर काम करने का मौका मिल रहा है तो गाइज बिल्कुल भी इस अपॉर्चुनिटी को मिस आउट मत करना, do apply for this job. तो चलिए बात करते हैं इधर रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज की कि क्या रोल्स रहने वाले हैं आपके। तो सबसे पहले आपको जो भी टीम से काम करवाना है उनका जो डेली एलोकेशन होगा वो आपको मैनेज करना होगा, वो आपकी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। आपको के रिस्क जैसे सिस्टम का फर्स्ट लेवल पे अप्रूवल करना होगा। Processing A R manual invoices आपको प्रोसेस करना होगा, क्लाइंट इनवॉइसेस को भी आपको प्रोसेस करना होगा। अब जैसे जो ऑनलाइन एडमिनिस्ट्रेशन रिक्वेस्ट होती है, जैसे कि हमारे टास्क कोड क्रिएशन हो गया, फंडिंग हो गया या फिर सेकेंडरी क्रिएशन हो गया, इनको अप्रूव और वेरीफाई करना भी आपकी प्राइमरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो बात करते हैं अगले आपकी जो रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, जैसे जो आपको जो रिवाइज पीडीएफ है वो भी आपको शेयर करने हैं and doing the narration changes. जो जो बिजनेस फाइनेंस में जितने भी एसआर आपको असाइंड है उनको रिजॉल्व करना आपकी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। Other ad hoc request like PDF extraction etcetera, other ad hoc request like PDF extraction etcetera and resolving other audit queries. आपको जितनी भी ऑडिट रिलेटेड क्वेरीज है उनको सॉल्व करना होगा। अगर हम क्वालिफिकेशन की बात करें तो अगर आपने किसी भी स्ट्रीम से ग्रेजुएशन की है तो आप इस रोल में एब्सोल्युटली फिट करते हो, लेकिन आपको ज़्यादा you know एडवांटेज मिलेगा अगर आपने बी कॉम या बी बी ए से ग्रेजुएशन की है। Now talking about next, that is good communication skills. चाहे वो ये जॉब हो चाहे वो कोई भी जॉब हो, कम्युनिकेशन स्किल्स आपकी बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग होनी चाहिए, क्योंकि आपको you know interaction करना होगा, अपनी टीम के साथ करना होगा, आपको क्लाइंट के साथ करना होगा। सो वो कम्युनिकेशन स्किल्स आपकी वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती है। आ, आपके पास एक से दो साल का वर्क एक्सपीरियंस मैंडेटरी है, एक्सपीरियंस होना चाहिए एक दो साल का। Self starter and ability to find solution and deliver, deliver result. खुद के अंदर वो कैपेबिलिटीज होनी चाहिए कि आप खुद से काम करो, आपको कोई पीछे पुश करे ना बार बार, आपको कोई धक्का मार मार के काम ना करवाए, बेसिकली ये कहना चाहते हैं वो यहाँ पे। Well organized with ability to multitask and manage competing task in a fast paced work environment. जो आपकी जॉब है वो फुल टाइम रहने वाली है। लोकेशन मैंने आपको ऑलरेडी बता दी है, बैंगलोर कर्नाटका है। बाकी इस जॉब के बारे में अगर आप और जानना चाहते हो तो आप खुद से गो थ्रू कर सकते हो एक बार। सो, ये थी हमारी आज की पहली जॉब। तो चलिए बात करते हैं आज की दूसरी जॉब के बारे में, जो कि है अमेरिकन एक्सप्रेस में। सो बेसिकली यहाँ पे जो आपकी जॉब डेजिग्नेशन होगी वो है टीएम क्रेडिट एंड कलेक्ट। और अगर हम लोकेशन की बात करें तो गुड़गांव हरियाणा आपकी लोकेशन होगी। आपका जो वर्क जो आपका लो वर्क लोकेशन ऑप्शन होगा वो है हाइब्रिड, मतलब आपको कुछ दिन ऑफिस में जाना पड़ेगा और कुछ दिन आप वर्क फ्रॉम होम कर सकते हो, that is. तो चलिए बात करते हैं अब इस जॉब के बारे में कि आपको इस जॉब में करना क्या है। तो सबसे पहले तो जो भी कंज्यूमर कार्ड मेंबर्स है उनको, उनकी जितनी भी क्वेरीज है उनको सॉल्व करना प्रायोरिटी में ऑन कॉल्स या आपकी प्राइमरी की रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। Resolve all customer queries and followed established procedures as appropriate. आपको जित-, जो भी कस्टमर से जितनी भी क्वेरीज आ रही है आपको उन्हें रिजॉल्व करना है। मेक श्योर जो भी कस्टमर क्वेरीज आपके पास आ रही है आप उसे इफेक्टिवली रिजॉल्व कर पाए। And you have to also make sure कि जो भी एस्टेब्लिश्ड प्रोसीजर है आपको वो फॉलो करना है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो provide alternatives and apply superior service number, call handling skills to ensure best policy solution and FCR to card members. Basically, अ, जितनी भी आपके पास प्रॉब्लम्स आती है, जो भी कस्टमर के सा-, अ, तरफ से जितनी भी क्वेरीज है, प्रॉब्लम्स है, आपको उन्हें सुनना है, समझना है और उसी से रिलेटेड आपको उनको सॉल्यूशन भी प्रोवाइड करना है। And make sure, make sure आप जो फर्स्ट इंटरेक्शन जो कॉल होगी आपकी उसी में भी, उसी में ही आप प्रॉब्लम को सॉल्व कर सको इफेक्टिवली। आ, आपको आइडेंटिफाई करना होगा the mood, profile and need of the customer. Customer का मूड, मतलब कस्टमर का क्या मूड है और उनकी क्या नीड्स है, उनके अकॉर्डिंग आपको मतलब वो आइडेंटिफाई करना होगा और उसी के अकॉर्डिंग आपको उन्हें ऑफर करने होंगे best suited benefits product to the customer while being complain with the late guidelines. वही आपको जितना भी you know जो भी गाइडलाइंस है उसे फॉलो करते हुए आपको कस्टमर को उनकी नीड्स के हिसाब से उन्हें बेस्ट ऑफर या प्रोडक्ट प्रोवाइड करना होगा।
Deliver to the customer, employee, shareholder metrics as per goals, highlight issues through feedback and recommend. ठीक है, तो बेसिकली आपको क्या करना होगा, जो, जो कस्टमर है, एम्प्लॉयज है, शेयर होल्डर मैट्रिक्स है, उनको आपको मैनेज करना होगा as per highlight in your goal, जो भी आपके गोल्स है उसके अकॉर्डिंग। वेयर एज आपको फीडबैक और रिकमेंडेशन भी देनी होगी अगर आपको लगता है कि आप रिकमेंड कर सकते हो कुछ वर्क फ्लोज में चेंजेस, प्रोसीजर, सर्विस लेवल्स पर बेस्ड ऑन कस्टमर डिमांड। और ये सारी आप जो भी रिकमेंडेशन दोगे ये बेसिकली आप बेस्ड किस किस किसके बेस पे दोगे, आप उसी के बेसिस पे दोगे जो कस्टमर से आपको फीडबैक मिला है, उनकी नीड्स क्या है, उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे रिकमेंडेशन देनी है। Adherence to quality and compliance guidelines, previous sales while providing top-notch customer service background, strong interpersonal communication and listening skills. आपकी स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन स्किल्स होनी चाहिए, आपको आप, आपकी वर्बल स्किल्स तो अच्छी होनी चाहिए, मतलब आप बोलने में अच्छे होने चाहिए, आपकी इंटरपर्सनल स्किल्स अच्छी होनी चाहिए, बट आपकी, आपको सुनने की भी अच्छी आदत होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप बोलने में ही अच्छे हो या बोलने में ही माहिर हो, आपको सुनना भी पड़ेगा। सो आपकी गुड लिसनिंग स्किल्स भी होनी चाहिए। अब मिनिमम क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें इस जॉब में, तो customer focus with strong ability to resolve customer issues and effectively address service no situations. This is, uh, this is what we have, I have already you know told you. तो अब बात करते हैं 24/7 आपकी शिफ्ट रहेगी, आपकी रोटेशनल शिफ्ट रहेगी, नाइट को भी आपकी शिफ्ट लग सकती है। हाइब्रिड एनवायरनमेंट होगा, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था। और strong interpersonal communication and comprehension skills, ये तो मैंडेटरी है ही इस जॉब में नहीं, हर जॉब में। तो चलिए अब बात करते हैं हमारी आज की तीसरी जॉब के बारे में, जो कि है I D F C first bank में। यहाँ पे जो आपकी जॉब डेजिग्नेशन है वो एज अ टेलर है और आपका जो डिपार्टमेंट है वो है ब्रांच बैंकिंग। तो चलिए अब जल्दी से देख लेते हैं कि रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या है इस जॉब की। Daily customer engagement on assign customer portfolio for current account, saving accounts, buildup asset. So basically जो भी कस्टमर पोर्टफोलियो आपको असाइंड है, जैसे कि for current account, saving account, इन सबको बिल्डअप करना, इनको कस्टमर के साथ डेली इंगेजमेंट करना और, अ, एसेट एंड वेल्थ को क्रॉस सेल करना, ये आपकी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है इस जॉब में। वेयर एज जो परफॉर्मेंस स्कोर कार्ड में जो भी टारगेट, जो बिजनेस टारगेट आपको असाइंड है वो आपको अचीव करना होगा, and that too timely. Giving the client need based product solution, जो क्लाइंट की नीड है उसी के अकॉर्डिंग आपको उन्हें best solution, best product solution provide करना है। Assessing customer propensity and ensuring high product penetration पर relationship, referencing for more business from existing customers. तो जो आपके एग्जिस्टिंग कस्टमर्स है आपको उनसे और बिजनेस लाना है, तो वो रिलेशनशिप आपको उनके साथ बिल्डअप करना होगा। तो आपको मतलब लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप बिल्ड करना होगा अपने कस्टमर्स के साथ, ताकि आप अपना बिजनेस, आप और बिजनेस ला सको।
ठीक है। Now coming to next, responsible for creating a customer focused approach for quick resolution of all queries and complaints. देखो आपको जल्द से जल्द आपका कस्टमर फोकस्ड अप्रोच होना चाहिए ताकि कस्टमर की जो भी क्वेरीज है या जो भी प्रॉब्लम्स है आप उसे जल्द से जल्द क्या कर सको, सॉल्व कर सको, ठीक है। Ensuring adherence to banking regulation and policies pertaining to anti money laundering. तो आपको रूल्स एंड रेगुलेशंस भी फॉलो करने हैं, जैसे कि एंटी मनी लॉन्ड्रिंग के बारे में आपको पता होना चाहिए, केवाईसी के बारे में पता होना चाहिए, know your customer, data and information security, इन सब की आपको नॉलेज होनी चाहिए एंड स्ट्रिक्टली फॉलो भी करना पड़ेगा आपको जितने भी रूल्स एंड रेगुलेशंस है। Assist in closure of all observation and audit report. तो ऑडिट रिपोर्ट में जो भी ऑब्जर्वेशन है उसको क्लोज करना आपकी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। Client relationship management and customer services to related to retail banking operation, आपको ये मैनेज करना है। Custodians of branch vault and manage the vault limits. Supervise all cash and non cash transaction. आपको सुपरवाइज करना है जो भी कैश ट्रांजैक्शन हो या फिर नॉन कैश ट्रांजैक्शन हो, जैसे कि डी डी एम सी या फिर फंड ट्रांसफर, ये आपको सुपरवाइज करना है। Updating the key register regularly, जो की रजिस्टर्स होगा वो आपको रेगुलरली मेंटेन करके रखना है। Review branch reports like end of the day, cash position report, instrument issued etcetera. Monitoring of, आपको मॉनिटर करना है dummy accounts, suspense accounts, deferred accounts, account payable, receivable, reconciliation and maintenance of suspense account register as per the requirement. आपको ये सब करना है। वेयर एज जो आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है इस जॉब के लिए वो होनी चाहिए ग्रेजुएशन, किसी भी स्ट्रीम से करो बट आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। वेयर एज एक्सपीरियंस की अगर हम बात करें तो दो से पाँच साल का आप पे रेलिवेंट एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो दो तो अगर आपको लगता है कि आप ये सारी रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज में आप आसानी से कर सकते हो या फिर आपने करी है और इसमें आपका एक्सपीरियंस है, तो इस जॉब में आप आसानी से अप्लाई कर सकते हो। और अप्लाई कैसे करना है वो मैं आपको इस वीडियो के लास्ट में बताऊंगी। तो चलिए आगे बढ़ते हुए हम अपनी नेक्स्ट जॉब के बारे में बात करते हैं जो कि है मैरियट करियर्स में। और यहाँ पे जो आपकी जॉब डेजिग्नेशन है वो है फाइनेंस एग्जीक्यूटिव अकाउंट रिसीवेबल। तो अगर हम इस जॉब के बारे में बात करें तो जो आपका डिपार्टमेंट है वो है फाइनेंस एंड अकाउंटिंग और लोकेशन आपकी है कोलकाता वेस्ट बंगाल। आपकी फुल टाइम जॉब रहेगी। और अगर हम इस जॉब के बारे में थोड़ा सा you know आप खुद एक बार गो थ्रू कर लेना, लेकिन अगर मैं थोड़ा सा मोटा मोटा आपको बता देती हूँ कि आपकी रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या है। बेसिकली आपको फाइनेंशियल रिकॉर्ड को सही तरीके से मेंटेन करना है, जैसे बिल्स हो गए, इनवॉइस हो गए और रिपोर्ट्स प्रिपेयर करनी आनी चाहिए आपको। वेयर एज दूसरे डिपार्टमेंट के साथ आपको कोऑर्डिनेट करना है और डेडलाइंस भी मेंटेन करके रखनी है। वेयर एज आपको कंपनी की पॉलिसीज और प्रोसीजर्स को भी फॉलो करना है। प्रोफेशनल लैंग्वेज में आपको बात करना है, ओरल एंड रिटन कम्युनिकेशन में आपका स्ट्रॉन्ग होल्ड होना चाहिए। और अगर और बात करें इस जॉब के बारे में, एंड लास्टली एंड मोस्टली आपको टीम के साथ कोऑर्डिनेट करना है, उनके साथ you know अच्छा रिलेशनशिप बनाते हुए।
काम करना है एंड टाइम पे काम करना है। So basically this was all in this job. अगर आपको गो थ्रू करना है तो आप एक बार गो थ्रू भी कर सकते हो इस जॉब के रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज में। Now coming to the last job of the day, that is in NatWest group. और यहाँ पे जो आपका जॉब डेजिग्नेशन है वो है एज अ क्रेडिट ऑफिसर और ये आपकी फुल टाइम जॉब रहेगी और गुड़गांव में इसकी लोकेशन है। तो चलिए बात करते हैं इस जॉब के बारे में थोड़ा सा कि क्या आपकी रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज रहने वाली है। Join us as a credit officer, take on a critical role that will see you identify, assessing, managing credit risks. तो ये, ये आप खुद एक बार गो थ्रू कर लेना। Uh, we will come to what are your roles and responsibilities. Support full compliance with all relevant organization credit and business policies, including the creation of robust suite of assurance measure. Review all credit policies line with organization legislative and regulative requirements. जो भी क्रेडिट पॉलिसीज होगी वो आपको रिव्यू करनी होगी एंड ऑर्गेनाइजेशन के साथ, लेजिस्लेटिव के साथ और रेगुलेट, रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स जो भी होगी आपको वो रिव्यू करनी होगी अपने आप से। Provide assurance to senior management that all control-based activities are compliant with our standard and that all risks are reported and authorized. Effectively manage the relationship between the function and bank-wide credit risk and other policy framework. Standard answer. आपको effectively manage करना होगा ये relationship function और बैंक वाइज क्रेडिट के बीच में। Achieve business as usual and project deliverables in line with milestone and terms of reference to high standard through effective management of colleagues and other resources. आपको कलीग्स के साथ इफेक्टिवली मैनेज करना होगा एंड इनफैक्ट जो भी रिसोर्सेज है उसका बेस्ट यूज करके आपको अपना काम करना होगा। Um, स्किल्स यू ऑल्सो नीड, अगर हम स्किल्स की बात करें कि आपको क्या चाहिए, experience of working successfully as a team with management across on organization, आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। Knowledge of risk management and control processes appropriate to a financial service environment, whereas a broad understanding of external regulation. तो ये थी आपकी रिक्वायरमेंट्स कि इस जॉब के लिए आपको क्या चाहिए। तो ये थी हमारी आज की पांच finance job updates. लेकिन आपको इसके अलावा भी अगर प्राइवेट बैंकिंग में अपना करियर बनाना है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक फॉर्म लिंक है, आप उसे जल्दी से जाके फिल कर दो। हमारे कंसर्न counsellors आपके पास कभी भी पहुंच सकते हैं और किसी भी वक्त आप पहुंच सकते हैं। So they will try to contact you as soon as possible. Whereas अब बात करते हैं उस सवाल की जिसके लिए आप बहुत टाइम से वेट कर रहे हो कि इन सारे जॉब्स में हम अप्लाई कैसे करें। सो टेंशन नॉट, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने इन सारी जॉब्स का लिंक अटैच कर दिया है, तो आपको जो भी जॉब सूटेबल लगती है या ऐसा लगता है कि आप ये रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अच्छे से कर सकते हो या फिर आपका एक्सपीरियंस है, तो आप उस लिंक को टैप करके अप्लाई कर सकते हो इन जॉब्स के लिए। तो ये थी हमारी आज की job updates. फिर मिलते हैं आपको एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।